सब्सक्राइब देश पर देश लाइफ प्रोग्राम तुस्त देख रहे होते मैं कवता सिंग हाजर तेन आले साड़े आज़े स्टेडी विजा एक्सपर्ट साड़े ना माजूद ने जो थाड़े सवालां दे जवाब दे वास थे प्रण था हाजर ने पर देश लाइफ देश दे शाड़े कि अझान ना फरे देश लाइफ देश जेए नंबर 13 स्क्रीन है ने ना ने जी वेस्टर ऑफिर्टस तो अवर्सी तुस्त ने स्टेश जिलेंड बांडि़न तरदी बालन देश अंद रिसकान तरदी एविग जरूर लिया करो अप्लाई करना ना करना थोड़ा अपना परस्ना डिसीजन है ते अज हर कंट्री जिते सानु अप्लाई करना मौका दे रही है अड्मिशन सानु मिल रही है चाहे मैं यूएस ती कल करा यूके चाहे यूएस हो गया जी आज काफी वदिया जड़ी सब्सक्राइब करना चाहिए करना चाहिए कंसल्टेंट जड़ा है कि 10 अनु एक चंगी सलाथ एगा एदे बारे असी जुरूर डिसक्स करांगे ना डिना रियालिटी टेस्ट थोड़े वास्ते बहुत जल्द लेके आरेने वेस्टन ओवरसीज ते नाल हीजी एड़ेशन अब अपने शेयराद विचे कदो पांच लेने वेस्टन ओवरसीज तेम तेम यह जो भी जाएगा आपने लेके लिए जोड़ेशन फुरूरे जाएगा जाएगा नाल देना बैल जाना जी अबट फिलहाल अग्ट्री दी चून करनी किए इक स्टूड़े एक स्टूड़े लेकिन मैं एक्सपेक्ट करूँ कि मुझे पर्टिकूलर ये कंट्री मिल जाए ऐसा नहीं होगा जो बच्चे की प्रोफाइल है वो कहां फिट बैठता है वो चीज़े देखनी जरूरी है अगर बच्चे की अलग-अलग च्वाइस हो सकती है बच्चा सिर्फ पढ़ना चा तो उसमें वेस्ट नोशीज की टीम हेल्प करती कि बच्चे की प्रोफाइल के शाब से उसके एकड़मिक के शाब से उसके एक्सके स्कोर के साब से उसकी फैंडी की एन्मल इंकम के शाब से और उसके बजट के साब से यह पर चारे बच्चे आते हैं जी मेरे पास तो 6 lakh र सकते हो European countries में भी जर्मनी नहीं जा सकता है तो लात्या है लिफुनिया है पोलेंड है माल्टा है इस बजट में लेकर जा सकते हैं तो हर एक बच्चे का अपना अपना बजट और अपनी अपनी कंडिशन होती है उस कंडिशन के हिसाफ से बच्चे को जाना चाहिए कई बच ना बच्चे से पूछा जाता है और वहां पर हम डिसाइड कर ले ले तो ना बच्चे को मंद कर दा दांगे अची फॉन्ट कर दांगे अपने खाल देट ऑपने वंड हो दो इंड़ श्यक्त वीद्व कर घान तो देखें मैम आप वह कर तो धेंगे लेंगे लेकिन बाद म कगा लगा तो अगर मान लोग कोई किसी की देवांस फिस्ट लगा रहा है तो कोई ऐसा तो एनी कोई उसका वो अधुन कारते हैं बेटी आपने पंले तो कोई नहीं परेगा था एकषच्टर डिंग तो यह इस नियुद सब्सक्राइब है तो इस नियुद ग्टॉड़िट लगता है कि यह बहुत बड़ी प्रब्लम है यह लगता है कि यह थीक ठागा तो वी कैन ट्राइब लेकिन अगाम इसको बहुत पर्मोट नहीं अगते हैं अच्छा इदान ने जो बहुत ही ब्रिलियंट स्टुटेंट साथे हैं नाइंटी-90 परसंट वाले बच्चे जड़क करना है गाम यह अई है तो अगैंट प्रसंटेशी और करें तो परसंटेश का लिच छोरां से कहाँ है सबकूंगा प्रसंटेश में है जो आगкої की खबातरी मिल वाले भातरी Ihग्ज कार फोरी प्रूरे चाहर साल के उस और प्रूंटेशी अग 평्तis KIM के 협ाना कि ब Equal लोए भ मिलती है दिलिस्ट का मिलब यह है कि वहां अगर बच्चे के 80-90% इसको अगर मेंटेन रखता है तो पूरी डुरिंग स्टडी उसको मिलती है इसको मिलती है इसको डिपेंड करता है कि बचा अब फीज ही मान लो 7 लाक रुपे है किसी कोलेज की तो वैसे अब इसको अब आपने बता दी है लेकिन एक मोडूल में साड़े पांच बैने हैं अचा देखिये ना अगर 90% के इसालचे तो इसके बैंड तो यह तो बचा तो बहुत ब्रियंड है अब आपने वोले इसके साड़े पांच बैने है तो यह तो यह डिपेंड करता है कि क्या क है बच्चे की प्रोफाइल क्या है और आल परसेंटेज कितनी है कब पास आउट है यह स्कोलर्शिप अवेलेबल है और मैं स्टूडेंट को रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि वेस्टों और सी जा रहा है जी एजुकेशन फेर लेके जिसमें आपको स्कोलर्शिप मिलेगी अगर आप उन्सपोर्ट एड्मिशन लेते हैं तो युनिवरस्टी और कॉलेजी स्कोलर्शिप दे रही है वहाँ पे तो सेवन अक्टूबर से फॉर्टिन अक्टूबर तर से फॉर्टिन अक्टूबर तक एजुकेशन फेर है नौर्थ इंडिया के बिग्गेस्ट हम स्टार्ट कर रहे हैं और नौरातरों में ही ये सारे होंगे साथ से चोधा सिटी हम इसमें कवर कर रहे हैं जिसमें थास्ट एकटूबर को दो सीटी हैं जी थास्टिय का दिन नौरातरा है अम्रिसर एंबाला अम्रिशन में होटल HK Clarkin और अम्रिशन में होटल Clarkin जगी City Center 18 October Friday के दिन जलंदर और कुख छेतर आ रहें जी जलंदर में होटल Kings और कुख छेतर में होटल 9 Planet 9th October दिन Saturday लुद्याना एंड करनाल लुद्याना में A होटल और करनाल में होटल डिवेंचर 10 October Sunday का दिने पतियाला एंड युम्ना नगर पतियाला में होटल मौहन कॉंटिनेंटल है यम्ना नगर में होटल मधूम 11 October दिन मंडे जी बातिंदा एंड सोनिपत बातिनदा में होटल करिश्ना कॉंटिनेंटल एंड सोनिपत में उत्सव पार्टिहाल 12 October Tuesday का दिनाजी देहरादून एंड कैतल देहरादून में होटल सैफ्रोन लिप और कैतल में होटल गोल्डिन 13 October Wednesday का दिनाजी चंडिगर में एक ही फेर रहेगा इस दिन जो की होटल रोमा में सेक्टर 22 सी ठीक है ये एजुकेशन फेर रहेगा और 14 अक्टूबर दिन थर्स्दे दिल्ली आ रहे हैं जी नॉर्थ इंडिया का सबसे बड़ा इवेंट लेके जिसमें ये न्यू दिल्ली में प्लेस होटल रोयल प्लाजा सुबह 10 वजे से लेके शाम के 5 वजे तक यहां मौर देन 50 युनिवर्स्टी और कॉलिजिज के डेलिगेट से मिल सकते हों जिसमें कैनेडा के भी होंगे USA के भी होंगे UK के भी होंगे यूरोप के भी होंगे और ऑस्टेलिया के होंगे 15 एजु 30% application fee way off मिलेगी अच्छा अलड़ी हम अनौंस कर चुके हैं जो बच्चा देश-परदेश के इस सो को देखके आ रहा है उसको हम 100% वे आफ देंगे जिसमें वो एडमिशन ले रहे हैं जिसमें बताना पड़ेगा कि इस पर देश पर देश से आया है फर्स्टीं सेकंड़ी मैं खुद होगा और मेरी टीम होगी युनिवर्सटी कोलेज के डेलिगेट का काम है आपको अपनी कोलेज के बारे में बताना उस कंट्री के बारे में बताना कोर्सिस के बारे में बताना वेस्ट लोर्सिस की टीम आपको बताएगी किस तरीके से वीजा लिया जा सकता है क् हैं जिसको आपने दूर करना है ठीक कितना बैंट को चाहिए कितने फंड चाहिए पेरेंट्स की एन्वल इंकम क्या चाहिए ठीक है यह सारे कि दोकुमेंटेशन के बारे में बस्चो को वेस्ट नुछ सिज की ठी अगर किसी बच्चे को एंदी प्रफलं में बहुत सारे हैं जो आपकी बच्च और श्विस कंट से क्वैंड लेने ही तो हम हारhoot है से शारा पटूम्न foi कर दियां कि कि अरो जी और जढ़े साथ तुसी प्ड़ शुख दिनादी जड़ी है जै कि पेशल के पिंद दूग जड़ी हैसा यह नियत थी हो बग़वाने आप भी बता देता है यह तो यह हम में भी रखना तो हमें भी कुछ शुख कारिय कर ने देता है तो इस अवरात्र अगर इस महीने की बात करें तो अक्टूबर अगले महीने की बात करें जो कि अभी सेप्टमबर चल रहा है अभी हमारा 11 सेप्टमबर को होटल बालसन पटियाला में रियल्टी टेस्ट हो चुका है जिसमें more than 500 स्टूडेंट से रियल्टी टेस्ट दिया है बहुत बड़े ल आप हम 18 और 25ॡ बट को जलंदर आरहे हैं और 25 सेप्टमबर को करनाल आरहे है तो यहां 18 सेप्टमबर को जलंदर में इसलिई Τ lagi स्ट है उनके लिए तो बहुत जरूरी है क्योंकि उनको अभी फाइनल एक्जाम से पहले और पूरा रियल इन्वार्मेंट मिलना चाहिए जिसमें फियर फोबिया एंजाइटी नर्वसनेस रिमूव हो जाए और आपको असेस्मेंट मिले कि आप कहां पे स्टैंड करते हैं आज की ड करना है तो आज पर प्याइट अवेलेबल होंगी और वहीं से आपको ऑन्लine आपना रिस्टेशन कराना है और वहीं से आप पेमेंट कर सकते हैं और जब आपका एक्जाम खत्म होने के बाद जो रिजल्ट है आप वहीं से एक्जाम अपना रिजल्ट रिजल्ट भी देख स अक्तूबर बड़े ही शुब देन ते शुब काम दिजरी शुरुआत है आसे इन शुब दिना देविच करांगे ता आम शुर के वधिया ही सानना शुब ही होईगा जी चंगा ही होईगा ते बाकी रियाल्टी टेस्स थोड़े वस्ते लाए क्या रहने जी 18 संबर नो जलंद प्रण देगा है जो तुसी एक्जाम देना है तो पता लगजेगा कि हां जी रियल एक्जाम देविच की कुछ हुंदा है जो फलहाल जी मिस्टर परदीप साथे माल ने वेस्टर नोबर सी तो साथे सटेड़ी वीजा एक्सपर्ट थे आज अज से हर कंट्री दी गाल कारी ज्वाट कते सब्सक्राइब है जी ऑफ–क्ति पर अपने सपाउस आप शांते अम्यूर्जी दीपैंडेंडन के साथ य॑ अपने सपाउस के साथ खला सकते हैं प्र अपने डिपैंडेंडन को साथ लोगा केसे। झाल कहें है तो अगर आपने ग्रेजविशन कर रखी है आप बेचलर है खुद स्टुडेंट आपका डिपेंडेंट चाहें टैंथ पास है जए ग्रेजवेट है डिजन्ट मैटर अगर आप ग्रेजवेट है तो मास्टर के लिए आप अपलाई करेंगे और मास्टर में स्पाउस वीज करेंगे आपका dependent जो आपको spouse है वो full-time काम करेगा very simple आपको master's के लिए apply करना है और आप पहले दिन से अपने dependence को साथ ले के जा सकते हैं और इसके लावा आपको क्योंकि North India के जो बच्चे उनकी 60-70% लेती है और यहां master's one year की भी है और इसके लब अपने दिखाने हैं और अपने डिपेंडन के दिखाने 28 days old फंड होने चाहिए चाहिए आप FD दिखाए या सेविं दिखाए अगर education loan दिखाने तो वह अपने पार्ट का दिखा सकते अपने डिपेंडन का नहीं दिखा सकते लेकिन एजुकेशन लोन करण का चलता है तो वेरी सिंपल ली जो बच्चा यूक के जाना चाहता है आज की डेट में वहां पर PR भी है वहां citizenship भी है बहुत सारे कre皆さん मिसगाई यह से का जायए कि नहीं है मैं बताना चाहूंगा कि वहां पर सेटलमेंट है आप सेटल हो सकते हो अग्स 560 को यह के एंड युड्यूपीन YouTubeं कंट्री की जो आपक्ते मैं बार्डर जो फी थे बंद वहीं आप मतत जो चुके vosदर में कर सकती है अगर आप यहां काम करने आना चाहते हो तो आपको स्किल्ड वर्कर वीजा लेकर आना होगा तो यह फ्रीडम मुवमेंट्स बंद होगी है फस्तिंग और एक जुलाई दो हजार इकिस को उन्होंने ग्रेजवेट रूट लॉंच कर रखे ग्रेजवेट रूट का मतलब यह है कि आप बैचलर और मास्टर कुछ भी कर लें चाहिए बैचलर कर ले या मास्टर कर ले और आपकी पढ़ाई एक जुलाई दो हजार इकिस या उसके बाद खतम हो रही है मैं अब उन बच्चों की बात कर रहा हूं जो पहले चले गई हैं तो जिसकी पढ़ाई एक जुलाई कर दो हजार इकिस या उसके बाद खतम हो रही है या जो बच्ची अभी नहीं जा रहे हैं उनकी तो ने चुल्सी बात बाद में होनी है यह सारे के सारे स्टूडेंट्स एलिजिबल है ग्रेजुए टूट में पोस्टडी वर्क वीजा के लिए आपने बैचलर की है दो साल का वक्वीजा अगर आपने अरास की है दो साल का वर्क वीजा अगर आपने प्थी कि है तो साल तो तीन साल का वक वीजा ठीकिए ठीक है तो 70 पॉइंट बनाने हैं, वो बता देता हूं, आपकी पढ़ाई कंप्लीट होनी चीए, तो टायर टू स्पॉंसर्स हैं, जो इंप्लोयर है, रिश्टर्ड इंप्लोयर हैं, वो तकरीबन 36,000 है, उन में से किसी एक के पास जोग, तो 20 पॉइंट मिल जाएंगे, जोग उफर तो यह स्किल जोब है, तो अगें 20 पॉइंट मिल जाएंगे, फिर आपको B1 लेवल की लेंगविज चीए, पास बेंड के इकवल, ठीक है, 10 पॉइंट यहां मिल जाएंगे, तो 50 पॉइंट तो 20 पॉइंट और लेने हैं, तो 20 पॉइंट आपके पास, अगर 25,600 पॉंड की का हो या फिर आपकी shortage occupation में जोब हो, इसके लाबा अगर आप new internet है, new internet वो अच्छी होते हैं, जो recent गए है, जो student visa पे थे, और student visa से क्या नामा भी, चैतो उन्होंने skilled worker visa पे आया, student visa से graduate route पे है, या सीधा student visa से skilled worker visa पे आए, फिर बोला चाहूँँगा, चैता student visa से skilled worker visa पे आग ये इन जोब हो, ये लोग तो अगले 35,600 की बीदिन है, ये 20,480 पौंड भी अगर पास बीदिन जोब एफर है तब भी आप इस पास पास इस पास के पास में जोब अपर है तब ही आप एलिजीबे हैं, तो 20 पौंज आपको में जेए, तो 70 पौंड काने अच्ट कांट कां तो यह 70 पॉइंट जैसे आपके बनते हैं तो आपको पांस साल का स्किल्ड वर्कर वीजा मिलेगा पांस साल लगातार जोग करने के बाद आप इंडेफिनिट लीव तो रिमें पर चले जाएंगे मलब पी आप जब एक साल प्यार के स्टेटस पर रह लेंगे अच्छा तो वेरी सिंपल आप बैचलर करें मास्टर करें उसके बाद आपको दो साल का विजा है जिसमें आपने सेंटी पॉइंट प्लाने है फिर आपका स्किल्ड वर्कर वीजा लग जाएगा जो कि पांसाल का है पांसाल लगाता रहने के बाद आप पी यार के लिए अबचे क्माया है थे लिए फिलहाव जी मुझते हैं छोन प्लाहव जी यूके यज देका पी आर दियां। स्टिफाइज प्लाहव जी यूके शर्पस नो मुखा थे हूं टैयर है पूर अब सब्स्क्रामर्ण लिएं इस सेस्टेट चारी परहें नहीं का चाम का व्री नह करें सब्सक्राण करें अगर को है अथार सदस्क्याज़िट醉 निफेष्ट कि पुराणाग था सब्सक्राण है वह रखा में चिए वाद तॉं कि अगर कोई अपनी फिल्ड में आपन इसे अनले यह वह और कि तो पड़ाई बहुत बड़ी है तो बच्चा यहां पड़े अगर इंडिया वाप्या जाए इंडिया वाप्या जिस बच्चोंने लो करनी है तो नहीं हमारा इंडिया का लो मिलता है फिर निम्या जाते हैं ऌहे वाप्या लो करें फिर पर वाप्यव निम्या मिल मुला मुंणने ठाव इंडिया बहुत कर लो हांचा प्रइटर बन जाए गाए इंडिया बर्डी कर सकता है वहां भी रह सकता है चछाए ने दर बू है तो यूकिया के लिए भी बहुत ज्यादा जनके प्रविज में यॉर्प कर दो दो जरो जा है था रखिवर ज़ों के एक करेशा जाना है जब्सक्राइब्सरी पर जाना है यॉर्पलादी पर स्टुड़िक लिए थे वारी एक करे रखियर यॉर्मानी को 30 जाना को तुडल गान रखिया है तो ऑगर मैं ग जरुड़ है तो जर्मनी का सचसेस रेट बहुत पड़िया है जो पछा पहले तो पहले जाते थी आप कुछ उनिवर्स्टी इस बिदाउट आप बंद कर दिया है तो बच्छे आए आए पांस बैंड के साथ या पीट करके आए तो आप बैचलर और मास्टर्स के लिए जा सकते हैं बैसलर तो यहां पर फ्री एजूचेशन है ठीक है हर टैप की पेड़े झूचेशन भी एजर्मनी स्टूडेंस का यहां पाइंड मेंट की थोड़ी ची पॉब्लम है लिए अभी भी ऑपाइंड मैंट है और बैसलर में आपामट मिल रही हैं लिके जोड़ सा वेट-टन स्टी सिर यहां पर आपको बताया जाएगा तो आप 7 अक्टूबर से 14 अक्टूबर तक आप इन एजुकेशन फिर में पार्टिस्पेट कर सकते हैं जिसमें कैनेडा युएस से युके एंड युरोपियन यहां पर आपको कांशलिंग देंगे और इसके लावा उस्टेलिया सेवन्थ अक्टूबर को पहला नौरात्रा इसलिए बता रहा हूं क्यों बहुत सुप दिन है स्टूडेंट्स को यह रिलाइज होना चाहिए कि इस टैम पर हम काम करते हैं अच्छे दिल के साथ और अचेटी आपना फ्राइड ऐन एक्र होटल किंग्स एन जैटेडर ऑंडल होटल नइन है मैंसेंसे 10 अक्टूबर सेंडे के दिन पटियाला युम्पाटल मॉन कांटीनेंटल आप ऐसूब्य मंडे के इनग्दा और सोनिपत्वाटल कृस्ण कॉंटिनेंटल एंड सोनीपद में उत्सव पार्टी हाल जो किस वासुक पे है बारह अक्टूबर दिन टुजडे देहरादून एंड कैथल देहरादून में होटल सैप्रॉन लीफ एंड कैथल में होटल गोल्डिन एक्टूबर वैटनस दे चंडिगर होटल रोमा एंड फॉर्टिन अक्टूबर थर्जडे के दिन न्यू दिली क्नाट प्रेस होटल दा रोयल प्लाजा सुबह 10 बजे से लेके शाम के पांद जितक आप मेरे से मेरी टीम से और युनिवस्ति सब्सक्राइब को जलंदर होने जा रहा है और 25 सेप्टमबर को करनाल होने जा रहा है उसके लिए आपको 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 आपनी डेट बूक कर लेजिए जी सो बात बात शुक्रिया सर तानवाज जी ए थियानवास दे तैंक्यू काफी एंफोमेशन जी आज चाहे य आपको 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 आपक झाल झाल